नमस्कार में हुदंश्री के क्या दियूस में आपका स्वागत है वड़ते हैं खबरों के और अधारताल पुलीस ने निकाला एनसे आउरोपी इंडियम मनसूरी का जुलूस शेत्र की जनता को ख्यात आरोपी से खौफ मुक्त एहसास दिलाने के उतेश्य से नामी बदमाश एवं फरार आरोपी डियम मनसूरी का अधारताल थाना पुलीस ने जुलूस निकाला और फिर न्यायाले की कारवाहे पुर्ण कर उसे जेल भेजा गया राप्त जौनकारी के अनुसार शेत्र में धोकाधड़ी के प्रक्रणों में फरार सफेद पोष भू माफिया डियम मनसूरी को गिरुफतार कर लिया गया है उसके खिलाप राष्टिय सुरक्षा अधिनियम एनसे के तेहत भी कारवाई की गई है गौरतलब हो कि दिन मुहम्मद उर्फर डियम मनसूरी के खिलाप दुशकर्म, जुवा, कुटर्चित, दस्तावेजो के अधार पर धोकाधड़ी करना एवो मारपिट समित साथ प्रक्रण न्याले में विच्वारा थेन है अधारताल थाना में दर्चत हो काधड़ी समित अन्य प्रक्रॣों में वो फरार था जुसके तलाश की जा रही थी पूर्प में उसके खिलाप प्रतिबंधात्म कारवाई की गई परन्तु उसकी आधतों में सुधार नहीं हुआ उसके स्वच्छन्द वीचरन से मानव जीवन के खत्रे को देखती हुए पुलिस अधिक्षक सिधार बहुगुना ने NSA प्रतिवेदन तैयार करने के नर्देश दिये थे मनसूरी के खिलाप NSA प्रतिवेदन कलेक्टर कार्याले भेजा गया था जिस पर सहमत होते हुए जिला दर्णादिकारी एवं कलेक्टर करम विर्श शर्मा ने NSA वारंट जारी कर उसे केंद्रिय जेल में नर्देश कराने के नर्देश दिये थे इधर धोका धाड़ी की प्रक्रुनों में फरार होने के कारण उसके तलाश की जा रही थी जिभार को मुकबीर की सूचना पर डियम मंसूरी को घेरावंदी कर गिरफतार कर लिया क्या था गिरफतार उपरांद NSA वारंट के तामीली कराते हुए उसे नयायले तक पैदर लेकर जाया क्या थाकि लोगों के दिलों में उक्त अपराधी का खौप कम हो जिसके पश्चात उसे नयाले ने जेल पेश दिया क्या जबलपूर से वाचित खान की रिपोर्ट ऐसे ही खबरों भी बने रहने के लिए हमारे चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले